नमस्कार दोस्तों, मैं omprakash ausar। देश में सबसे ज्यादा आविष्कार जो है किसान करते हैं और इसके पीछे का महत्वपूर्ण कारण यह है कि किसानों के पास परेशानियां अत्यधिक होती हैं और वो उन परेशानियों से निजात पाने की कोशिश में आविष्कार तक पहुंचते हैं। और कहावत है कि आवश्यकता जो है आविष्कार की जननी है, इसीलिए देश के किसान लगातार आविष्कार करते रहते हैं। और हमारा काम जो है एक जगह के किसान के आविष्कार को दूसरे जगह के किसान को दिखाना, जिससे उनका जो प्रॉब्लम है वो खत्म हो सके, उनकी जो समस्याएं हैं वो खत्म हो सके। और इस वीडियो पर हम आपको एक तरीके का जुगाड़ दिखाने जा रहे हैं या एक तरीके की जो टेक्निक है वो दिखाने जा रहे हैं बैतूल से। और हमारे पीछे है कुआं, और वो कुआं पे क्या हुआ है भाई?
आड़े बोर हुए कुएं में।
आड़े बोर हुए हैं। और हमने छत्तीसगढ़ पे सुना नहीं है कि आड़े बोर होता है कुआं पे, तो ये हमारे लिए एक नया चीज था कि आड़ा बोर कैसे होता है कुआं पे। ये समझने के लिए हम भाई साहब के, आ, कुएं के पास पहुंचे और यहाँ कुएं से गन्ने पे सिंचाई हो रही है।
जी।
कितने एकड़ पे गन्ना लगा है?
बारह एकड़ में गन्ना लगा है।
12 एकड़ पे गन्ना लगा हुआ है। और हमने अभी तक सीधा बोर देखा है, ये भाई साहब बात कर रहे हैं आड़े बोर की।
हाँ।
तो आड़े बोर कैसे करते हैं ये हम आपको समझाएंगे इस वीडियो पे डिटेल के साथ।
हाँ।
लेकिन उससे पहले कहूंगा, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को स-, सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें, जिससे इस तरीके के वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। अगर ये वीडियो फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो कर लें। तो ये पूरे गन्ने के खेत पे इसी से सिंचाई होनी है।
जी।
आपका शुभ नाम क्या हुआ और ये एड्रेस कौन सी है?
कपिल सरले। जिला बैतूल और ग्राम गोंदरा और डिस्ट्रिक्ट भी बैतूल।
हाँ, डिस्ट्रिक्ट भी बैतूल है।
जी।
तो चलिए अभी हम चलते हैं वहां पे और वहां से सारी चीजें समझाएंगे तो समझ आएगा।
जी। जी जी।
आइए कुआं हम दिखाएंगे, लेकिन, अ, इससे पहले एक चीज हमें समझाइए कि बैत-, बैतूल पे जो जमीन है वो पठार तरीके से है,
जी। जी। पत्थर वाली ज़मीन है।
पत्थर वाली जमीन है, पूरा पत्थर है यहाँ, है ना।
जी जी। जी जी।
और मिट्टी जो है ऊपर का कहीं लाल है, कहीं काली है, कहीं बहुत अच्छी काली है
काली है। हाँ, कहीं बहुत अच्छी काली है।
और कहीं पे थोड़ी लाल है।
जी।
काली वाली की तादाद ज़्यादा है, इसलिए गन्ने की खेती यहाँ पे अच्छे तरीके से हो रही है, है ना।
जी। जी, हाँ।
बहुत अच्छा गन्ना का खेती यहाँ पे होता है।
होता है।
अच्छा, अब ये बताइए ये आड़ा बोर होता क्या है?
वो उसमें क्या है, आड़े जैसे वो अपना ट्यूबवेल बड़ा ट्यूबवेल होता है ना, वो खड़ा बोर, वो मशीन तो सेम टू सेम वही रहती है।
हाँ,
और उसमें क्या रहता है कि इसमें एक क्रेन आती है, क्रेन आती है।
ए-, एक क्रेन एक्स्ट्रा है।
हाँ, वो कंप्रेसर तो सेम वही है, जो बड़ी मशीन का कंप्रेसर है वही कंप्रेसर इसमें भी है, पर इसमें क्रेन आती है तो क्रेन में एक झूला लगता है और वो कुएं के नीचे, नीचे जाता है झूला, और वो झूले में रहती है पाँच फीट की राड।
अच्छा, हाँ
वो पाँच फीट की राड और एक हेमर रहता है, साढ़े चार इंची बोर होता है वो, मतलब अंदर ऐसे जाएगा वो कुएं से तो 200 फीट 300 फीट लाइन जाती है, तो अंदर ही अंदर।
हाँ, ऐसा जाती है।
यहाँ मतलब 40 फीट नीचे से बोर होगा तो वो जैसे पानी उधर रोड का पानी वो यहाँ ला लेगा, मतलब 200 फीट दूर का पानी अपन यहाँ ला सकते हैं।
अच्छा, जैसे कि अभी हम समझें, कैमरा जरा हरीश इधर कुएं की तरफ करो।
ये कुआं जो है अभी ये बंधा नहीं है, है ना?
हाँ।
तो आ, ये बिना बंधा हुआ है, यानी अभी अभी हुआ है इस पे।
जी जी।
आ, तो ये जो है इसके किनारे क्रेन खड़ी हुई, झूला डाला, झूला डाल के मशीन नीचे गई, नीचे जाके क्या ये ऐसे लंबा छेद करती है?
हाँ। हाँ। हाँ।
इसमें किस साइड पे किया हुआ है जरा ये समझाइए
अ, इस साइड भी हुआ है और उस साइड भी हुआ है।
जरा। हाँ हाँ,
वो वहाँ से वहाँ दो बोर हुए हैं तो वो दोनों बोर 200 फीट 200 फीट दूर का पानी यहाँ कुएं के अंदर ला रहे।
जैसे आ, हरीश उधर दिखाओ तो उधर जैसे वो पीपल का पेड़ दिख रहा है, उधर से पीपल का ही है ना, उधर से बोर हुआ है खड़ा और ये यहाँ आया है, मतलब यहाँ से डाला है तो पीपल तक गया होगा क्या?
हाँ, पीपल का पेड़। हाँ। नहीं, पीपल तक बोर गया है तो पीपल का पानी यहाँ पे आ रहा है, मतलब उधर अपने को अगर जैसे दू, उधर दूसरे की भी जमीन है तो कोई दिक्कत नहीं है, अपने को अपने कुएं में आड़ा बोर डालो यहाँ से 200 फीट लाइन, तो वो दूसरे का खेत का पानी भी अपने कुएं में पानी आ जाएगा।
हाँ हाँ
जैसे हाँ हाँ इधर
हाँ, इधर डाला हुआ है एक, एक और एक इधर डाला हुआ है जो रोड के साइड गया है, ऐसा ऐसा ही है, दो साइड डाला हुआ है, दो डायरेक्शन पे।
हाँ हाँ जी जी जी
और ये कुआं को पहले आपने कुआं कोड़वाया है, ये कुआं कितना फीट गहरा होगा?
जी। ये करीबन साठ पैंसठ फीट गहरा है कुआं।
साठ पैंसठ फीट गहरे कुएं पे आपने सबसे नीचे के पोजीशन से एक उधर लंबा डाल दिया बोर और एक इधर लंबा बोर डाल दिया, ऐसा है ना?
हाँ। हाँ। जी जी जी।
तो उस रास्ते पे जितने भी पानी के वाटर लाइन रहे होंगे वो इधर आ गए।
हाँ जी, वो जितने भी हमारे तरफ क्या है, नस ऐसी चलती है, ऐसी है ये जो ऐसी खड़ी, तो वो जो इस, इसमें ये जो दो रीढ़ है तो वो रीढ़ पे रीढ़ रीढ़ पे रीढ़ कट, कटती जाती है, फिर उसके बाद पानी पूरा इकट्ठा आता है पूरा सब रीढ़ का पानी 200 फीट का, 200 फीट दूर से कोई 60 फीट पे रीढ़ कटी, कोई 70 पे कटी, कोई 100 पे कटी, फिर वो जो पानी इकट्ठा होता है तो वो यहाँ पे ज़्यादा मिलता है अपने को।
हाँ, अच्छा, वो पानी यहाँ पे आ जाता है, वो कट कर देता है जो नस चलती है।
हाँ हाँ हाँ, वो कट ऐसी चलती है।
नस कैसे चलता है बोले आपके यहाँ?
ये ये जो है ना, अब ये दो रीढ़ हो गई, वो एक वो वाली नस और ये वाली पानी की नस, तो ये दो नस है, तो अपन अपन बोर अगर ऐसा मारेंगे तो ये जैसे दोनों नस कट जाएगी।
हाँ। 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 हाँ।
अपन खड़े बोर में क्या है कि एक ही नस काट पाएंगे, और आड़े बोर में तो अपन जैसे अपन 10-20 नस जितनी भी हो उतनी नस कट सकती है आड़े बोर में।
हाँ। अच्छा, ये दो नस जरा दिखा दो हरी से, ये दो नस समझाओ। एक ये वाला जो चमकीला कलर दिख रहा है इसको एक नस बोल रहे हैं, एक उसको बोल रहे हैं ना।
जी हाँ हाँ
और उसी का उसको समझने हैं तो आप इस साइड देखिए, इस साइड दो नस दिखाई दे रहा है, एक ये है एक वो है, यानी ये लाइन कंप्लीट था, बीच से आपने इसको गड्ढा कर दिया, कुआं कर दिया है ना, तो ये दोनों से पानी झरता होगा नीचे,
हाँ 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 जी। हाँ, इधर से भी पानी आता है, इधर से भी पानी आता है, दोनों तरफ।
तो दो नस इस साइड हो गए, एक नस आपने इधर बना दिया ऐसा ही बोर डाल के, और एक नस इस साइड डाल दिया जिस साइड हम खड़े हैं, है ना।
हाँ। हाँ, बोर डाल के, हाँ हाँ।
तो इस इस तरीके से हो गए। तो आ, इसमें एक चीज बताइए कि ये जो बोर करता है, बोर में किस साइज का पाइप डालते हैं वो जो उधर किया है?
नहीं नहीं, पाइप नहीं लगता है उसमें, वो जैसे आप केसिंग नहीं लगती, जो केसिंग अपन खड़े बोर में केसिंग डालते हैं ना, वो केसिंग नहीं लगती है उसमें।
पाइप नहीं लगता है। हाँ हाँ, खाली ड्रिल मारता है वो।
उस हाँ, ड्रिल मारता है, जो वो हेमर रहता है, वो हेमर साढ़े चार इंची का रहता है और लाइन रहती है चार इंची मोटी, और लाइन की लंबाई रहती है पाँच पाँच फुट।
हाँ हाँ।
पाँच फुट की लंबाई रहती है और साढ़े चार इंची की हेमर की मोटाई।
हाँ।
तो साढ़े चार इंची बोर होता है, उसमें कोई केसिंग वगैरह, पाइप वगैरह डालने की कोई आवश्यकता नहीं रहती, ऐसा है उसमें।
लेकिन ये जहाँ पे पत्थर आ जाता होगा, जैसे कि ये कुआं को एक बार फिर दिखाओ रही, जैसे कि ये नीचे पत्थर आ गया, पत्थर आने के बाद ही उसको करता होगा,
हाँ। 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 नहीं, वो ऐसा कुछ नहीं है कि तुम आपको पत्थर से करना है या कुछ भी, अपन ऊपर भी कर सकते हैं यहाँ।
तो ऊपर करेंगे तो मिट्टी दब नहीं जाएगी जी?
आ, नहीं, वो मुरम कड़क हो गई ना बीस हाथ के बाद में, ये जो अपन अभी जो बीस, हाँ।
हाँ, तो बीस हाथ के नीचे ही होगा ना, जहां से पत्थर हमको दिखाई दे रहा है, टाइट मिट्टी दिखाई दे रहा है वहीं होगा, नहीं तो भुरभुरी मिट्टी रहेगी तो बोर दब जाएगा ना ऊपर से नीचे।
हाँ, वो टाइट मिट्टी वही होगा। हाँ, वो तो खस जाएगा बोर।
हम्म।
और उसमें बोर में एक समस्या ये भी है कि जैसे वो बोल्डर, जैसे सौ फीट बोर गया, सौ फीट बोर गया और उसके बाद में फिर बोल्डर वाला कई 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 क्या होता है, पत्थर भी खसने वाला रहता है।
हम्म। हाँ।
तो वो बोल्डर अगर खसने वाला रहे तो वो खसने वाले बोल्डर में नहीं चलता, उसको वो टाइट पत्थर चाहिए।
हाँ। हाँ।
हार्ड पत्थर जितना होगा उसको काटते हुए निकल जाएगा, पर जैसे वो हेमर काट के गया और उसके बाद में फिर वो पत्थर खस गया तो फिर वो काम नहीं करेगा, फिर उसके बाद में उसको वो वहीं से वापस वो करना पड़ेगा बोर को, फिर दूसरा बोर करना पड़ेगा।
हाँ। हाँ।
खस वो बोल्डर में नहीं चलता है।
अच्छा, बोल्डर पे नहीं चलता, पत्थर पे चलता है।
हाँ।
पत्थर को काटते हुए राउंड जाएगा वो, और उसमें जितनी नस आ रही है वो पानी इधर आ जाएगी, ऐसा ही है, फिर कुआं भरा रहेगा।
हाँ। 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 हाँ, ऐसे ही। हाँ।
तो यहाँ बोर सक्सेस नहीं है, कुआं सक्सेस है, ऐसा है क्या?
हाँ, बोर सक्सेस नहीं है, नहीं है, बहुत कम।
वर्टिकल बोर सक्सेस नहीं है।
अगर सौ बोर कराएंगे तो उसमें से एक दो में ही पानी लगेगा। हमने तो हमारे खेत में कम से कम दस बोर करवा लिए हैं, दस बोर करवा लिए हैं तो दस में से वो क्या बोलते तो वो पानी एक में लगा था, बस थोड़ा सा, वो भी पीने पुरता।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो फिर बस उसके बाद में हमने कुआं करवा लिए, तो फिर हमको वो बोर करवाने की आवश्यकता, पहले हमने बहुत बोर करवा के देखे तो पानी नहीं लगा बोर में, कुआं ही सक्सेस है इधर।
हाँ। हाँ। अच्छा, तो ये वर्टिकल वाला बोर इसमें सक्सेस हुआ।
हाँ।
जैसे इस जमीन पे खड़े हैं, ये आपका कुआं है, तो ये कुआं का गहराई कितना हुआ?
हाँ। गुआ का गहरा, कुआं का गहराई मतलब पैंसठ फीट है तो वो बोर होता है पाँच फीट ऊपर से, मतलब साठ।
जितना गहराई है उसे पाँच फीट ऊपर रखते हैं, उसके अंदर से ड्रिल किया हुआ इधर गया है,
हाँ, जितना गहराई है साठ फीट, साठ फीट से ड्रिल करते हुए गया, दो सौ फीट गया है इधर।
दो सौ फीट इधर गया है, इधर का पानी यहाँ आएगा।
हाँ। हाँ।
तो इसमें तो खर्चा ज़्यादा होगा,
अ, इसमें सौ मतलब एक फीट का एक सौ
पहले कुआं बनाने का खर्चा होगा,
कुआं बनाने का खर्चा हमको आया है समथिंग समथिंग सात लाख रुपए।
सात लाख का कुआं बना, ठीक है।
जी।
उसके बाद दोनों तरफ बोर कराने का खर्चा,
अ, दोनों तरफ बोर कराने का खर्चा आया हमको करीबन करीबन सत्तर हज़ार के समथिंग आया है। कई कोई दो सौ ले गए, कोई ऐसा मतलब चौ क्या बोलते तो एक एक फीट बोर एक सौ चालीस रुपये में होता है।
हाँ।
तो ये बोर हमने करवाए हैं करीबन करीबन पाँच छः सौ फीट बोर करवाए हैं।
हाँ, इस तरीके से आपने कराया कुएं के अंदर पे, ठीक है।
जी। हाँ। हाँ।
तो आ, अब एक चीज़ बताइए, ये जैसे आ, इससे पानी घट जाता होगा यहाँ पे, तो फिर वो वो जो धार है वो दिखता भी होगा वहाँ से आते हुए?
हाँ। हाँ। आ, वो पानी आते हुए दिखता है ना, जैसे ये पानी अब क, कम हो जाएगा, अभी मोटर जो अभी पानी भरा हुआ है तो मोटर जब पानी ख़त्म कर देगी तो वो पानी आते हुए दिखता है।
अच्छा, हाँ।
पानी बहुत अच्छा आता है इसमें, सीजन पे कम से कम चार इंची पानी आता है।
और ये दोनों कितने एचपी का पंप चल रहा है?
ये एक साढ़े सात एच पी का पंप है और एक पाँच एच पी का है और सीजन पे और एक पाँच एच पी का पंप डालते हैं गेहूं की सिंचाई के टाइम पे।
हाँ।
एक पंप और एक पंप और चलता है।
तो तीनों पंप एक साथ चल जाता है, यानी कुएं को आप एक टंकी के तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं, मैं समझूं तो, है ना?
हाँ तीनों पंप। हाँ हाँ।
और टंकी पे बोर के कनेक्शन को लाके डाल दिए है ड्रिल करा के, और यहाँ से पानी को उठा के आप इस्तेमाल करते हैं।
हाँ हाँ। अ, हाँ हाँ।
तो इस तरीके से गन्ना की खेती हो रही है।
हाँ।
तो यहाँ गन्ने की खेती इसी तरीके से होती है क्या?
हाँ गन्ने की खेती कुएं के कुएं के ऊपर निर्भर है गन्ने की खेती, बाकी बोर के भरोसे गन्ना गन्ने की खेती नहीं होती है।
हाँ।
बोर में पानी कम रहता है तो पूरा काम जैसे गन्ने का ही है अधिकतर।
हाँ।
हमारे तरफ मूंग का बहुत कम है काम, मूंग
तो ये जो टेक्निक है, इसके लिए मशीन कंप्रेसर वाली तो वही है, क्रेन एक एक्स्ट्रा है, उसका झूला एक्स्ट्रा है।
जी। हाँ कंप्रेस हाँ क्रेन एक जी।
तो ये कहाँ के लोग इस तरीके का बोर करते हैं?
अ, वैसे तो ये मशीन हमारे बैतूल में भी अवेलेबल है, पर अधिकतर लोग मंदसौर से आते हैं हमारे यहाँ पे बोर करने के लिए।
हाँ।
वो महाराष्ट्र हो गया, मतलब जिधर जो एरिया में बुलाते हैं उनको कांटेक्ट नंबर है उनका, अ, जो भी बुलाते हैं उधर अगर काम है तो वो सब दूर चले जाते हैं, ऑल इंडिया।
हाँ। इस तरीके से बोर करते हैं।
हाँ सभी दूर जाना, महाराष्ट्र जाते हैं, जो जिधर भी आपके इधर बुलाएंगे तो उधर भी चले जाएंगे।
हाँ।
सभी दूर मशीन वो उतना ही काम करते हैं वो बारह ही महीना, बस बारिश में उनकी गाड़ी बंद रहती है, नहीं तो बाकी वो उतना ही काम है।
ठीक है। तो ये लेकिन एक खर्चीला सिस्टम है,
आ, खर्चीला एक हिसाब से अपने को शुरू में ऐसा लगता है कि पैसा लगेगा, बाकी पैसा खड़े बोर से ज़्यादा फायदा इसमें है अगर पानी लग गया तो।
लग गया तो
हाँ क्योंकि इसमें खर्चा एक हिसाब से थोड़ा ज़्यादा है। खड़ा बोर जहाँ पे अस्सी नब्बे रुपये का हो रहा है या एक सौ चालीस रुपये में हो रहा है, पर फ़ायदा इसमें खड़े बोर से ज़्यादा है, पानी ज़्यादा है।
पानी ज़्यादा है इसमें। ठीक है। तो ये हम आपको सिस्टम समझा रहे थे आड़े बोर का, और ये भाई साहब बता रहे हैं कि खड़ा बोर से ज़्यादा बेनिफिट है इसमें, और ये एक नए तरीके का सिस्टम है छत्तीसगढ़ वालों के लिए खास करके। और आप समझ सकते हैं जिसके कुएं पे पानी नहीं है वो क्या करे, ये समझ सकते हैं। तो बहुत सारी जानकारी, बहुत अच्छी जानकारी आपको इस वीडियो पर मिली होगी, और अगर आपको लगता है कि ये जानकारी औरों तक पहुंचे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद। मैं omprakash ausar, धन्यवाद।